हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं उत्तम वैल्यू स्टील लिमिटेड के बारे में, जो इसके 12 फरवरी को जो कोर्ट में हियरिंग देखने को मिली। तो जहाँ तक मुझे जो खबर मिली वो आज आपके साथ मैं शेयर करूँगा, साथ ही बात करेंगे वीडियो के अंत में उत्तम गलवा स्टील की भी। तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं उत्तम वैल्यू स्टील के बारे में। तो 12 फरवरी को जो कोर्ट में हियरिंग देखने को मिली उत्तम वैल्यू स्टील की, जहाँ पे काफ़ी लंबे समय से जो एफिडेविट दिया गया था जिसमें इलीगल ट्रेड का जो एक मेंशन किया था, तो उस पर स्ट्रॉन्ग काफ़ी केस स्ट्रॉन्ग होते हुए नजर आ रहा है और जजेस ने भी उस पर अप्रूवल दे दिया कि ये देखा है तो एक शेयर होल्डर्स के साथ एक गलत हुआ है और जिसमें ये केस में फंसते हुए भी नजर आ रहे। लेकिन जो 12 फरवरी को एक बड़ी हियरिंग थी जहाँ पे काफ़ी लोगों को ये लग रहा था कि ये फाइनल हियरिंग हमें देखने को मिल सकती है, लेकिन अभी भी हमें देख सकते हो नेक्स्ट डेट मिलती हुई नजर आ गई, जो कि इसलिए हुआ है कि दोनों जो लॉयर्स है उन दोनों के बीच में कुछ सेटलमेंट की बातें चल रही है और काफ़ी लंबे समय से जो उत्तम गलवा स्टील और उत्तम वैल्यू स्टील में जो सेटलमेंट की बातें चल रही थी, जिसमें जजेस ने भी आपको जो उत्तम वैल्यू स्टील का उत्तम गलवा स्टील का जो मैंने वीडियो पोस्ट किया था उसमें आपको क्लियरली बताया। तो जजेस भी कंटिन्यूसली ये बात कर रहे हैं कि दोनों लॉयर्स मिल के आउट ऑफ कोर्ट या इन ऑफ कोर्ट में जो सेटलमेंट कर लो, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से मैटर चल रहा है, अभी तक इस पर कोई डिसीजन आते हुए नजर नहीं आ रहा है। तो यही मुझे उत्तम वैल्यू स्टील में भी देखने को मिला, जहाँ पे जजेस का यही सेटलमेंट कर लो। और साथ ही कोर्ट में आगे ये पता चला कि जो दोनों लॉयर्स है जो कि हमारा केस लड़ रहे और जो अपोजिशन में, दोनों के बीच में सेटलमेंट की बातें काफ़ी लंबे समय से चल रही, जो जजेस का भी इस पर दबाव आ रहा था, जिस पर दोनों लॉयर्स सेटलमेंट के लिए तैयार भी हो गए। लेकिन बाद में जो uvsl के जो लॉयर्स हैं जो हमारा केस लड़ रहे हैं उनकी तरफ से कुछ टर्म्स और कंडीशन रखी गई, जिस वजह से जो जजेस ने नेक्स्ट हियरिंग यहाँ पे हमें देखने को मिली, जो कि हमें करीब करीब 4 मार्च के आसपास की देखने को मिली, मतलब आने वाले कुछ 17-18 दिन के बाद हमें नेक्स्ट हियरिंग देखने को मिली। तो मे बी ये डेट हमें लास्ट देखने को मिल सकती है, लेकिन काफ़ी लंबे समय से ऐसे होते हुए नजर आए। कई बार ऐसे लगता है कि स्ट्रॉन्ग हमारा केस बहुत स्ट्रॉन्ग होते हुए नजर आए और आने वाली जो डेट है वो फाइनल होगी, लेकिन कुछ ना कुछ एंड मोमेंट पे ऐसे कुछ पॉइंट्स आ जाते हैं जिस वजह से हमेशा की तरह हमें तारीख पे तारीख मिलती हुई नजर आ रही उत्तम वैल्यू स्टील में। वही आप उत्तम गलवा स्टील की बात करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा जो केस है एकदम एंडिंग मोड पर, जहाँ पे आपको मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया कि उत्तम गलवा स्टील आपको उत्तम वैल्यू स्टील से पहले रिलीज होते हुए नजर आएगा। और मैंने काफ़ी लंबे समय भी पहले भी आपको बोला था कि दोनों कंपनी पहले तो मर्ज होकर एक ही साथ जो मार्केट में उतरते हुए नजर आने वाली थी, लेकिन जो उत्तम वैल्यू स्टील के जो इंटरनल मैटर्स है और जो कोर्ट में इसके काफ़ी ज़्यादा जो केसेज चल रहे, जिस वजह से उत्तम गलवा स्टील को न्यू नेम रख के AMNS Kapoli रखा गया है, जो कि इसका सबसे पहले नाम था उत्तम गलवा से एवोनेट मेटेलिक स्टील रखा था। आप गूगल पे सर्च भी कर सकते हो। लेकिन जो इंटरनल मैटर चल रहे थे उत्तम वैल्यू स्टील के, जिस वजह से उत्तम गलवा को इवोनिट मेटेलिक से वापस चेंज करके AMNS Khopoli रखा गया है। तो देखा है तो अभी तो ये 100% कंफर्म हुआ है, उत्तम गलवा स्टील आपको बहुत जल्द या तो ये महीने या अगले महीने तक 100% रिलीज होते हुए नजर आएगी और काफ़ी अच्छा बोनस और एक अच्छा खासा डिस्काउंटेड भी मिलते हुए नजर आएगा जिसने भी उसको होल्ड करके रखा है। लेकिन वही उत्तम वैल्यू स्टील की बात करें तो अभी भी काफ़ी लंबे समय से इसका एक कोर्ट में जो मैटर चल रहा है और बहुत से सब्सक्राइबर्स का ये भी कमेंट्स आते हैं कि हमें वो ग्रुप ज्वाइन करना चाहिए या नहीं जो हमारा कोर्ट में केस लड़ रहे हैं, क्या हमें उनकी मेंबरशिप लेनी चाहिए कि नहीं। तो जहाँ तक मेरा मानना है, बहुत से लोग ये भी बोल रहे हैं कि आपको भी वो ग्रुप ज्वाइन करना चाहिए तभी आपको आपके शेयर्स वापस मिलेंगे। तो जहाँ तक मेरा मानना है, मैं किसी मेंबरशिप में जाऊँ या कोई ग्रुप ज्वाइन करूँ या कोर्ट केस में जाऊँ या ना जाऊँ, मुझे मेरे शेयर्स मिलने वाले और 100% मिलने वाले, बहुत जल्द मिलने वाले, क्योंकि ऐसा कोई रूल नहीं है। कोई भी कंपनी जब डीलिस्ट होती है तो एक टाइम पीरियड होता है, कभी कभी 2-3 महीनों में हो जाती है, तो कभी कभी 6 महीनों में हो जाती है या कभी कभी उससे भी पहले हो जाती है। लेकिन जो मिनिमम टाइम रहता है जो 1-2 महीने और जो मैक्सिमम टाइम रहता है जो 10 साल हमें देखने को मिलता है, ये एक stockmarket का रूल है। जब कोई भी कंपनी डीलिस्ट होती है, जैसे वो सस्पेंडेड हो जाए, तो एक टाइम पीरियड रहता है, उसके अंदर अंदर उसे सभी के सभी जो फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करके मार्केट में वापस रिलिस्ट करनी पड़ती। तो ये एक बेसिक्स रूल है जो बहुत जल्द हमें आने वाले समय में उत्तम वैल्यू स्टील और उत्तम गलवा स्टील में तो देखने को मिल ही रहा है। तो आपको जहाँ तक मेरा मानना है तो आपको ऐसा कोई ग्रुप में ज्वाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि मिलेगा तो सबको मिलेगा और 100% सबको मिलने वाला है। अभी बहुत से लोग पैसे भी दे रहे, कोई कोई शेयर्स भी दे रहे, तो जहाँ तक मुझे लगता है ये सब आप सभी को उल्लू बनाने का काम चल रहा है। क्योंकि जैसे कि आप सब लोग बोल रहे जो इलीगल ट्रेड चल रहा था 6-7 महीने जो भी इलीगल ट्रेड चला तो वो ओपन मार्केट से शेयर्स उठाए जा रहे थे। तो मे बी ये भी हो सकता है बहुत से लोग आपको उल्लू बना के आपके शेयर्स ले रहे, वहाँ पे ओपन मार्केट से ले रहे या यहाँ पे आपको लीगली ले रहे। तो ये ऐसे stockmarket में ऐसे बहुत गेम चलते रहते। तो जहाँ तक मेरा मानना है, मेरा फिर लास्ट में आपकी मर्जी, आपका पैसे, आपका शेयर्स, आपको ज्वाइन करना करो। मैं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो मुझे तो फिलहाल किसी ग्रुप को ज्वाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो होगा stockmarket में ये रूल है, बहुत जल्द कंपनी रिलीज होगी और अच्छे खासे काम के साथ रिलीज होगी और अच्छा खासा एक हमें वैल्यू भी मिलते हुए नजर आएगा आने वाले शॉर्ट टर्म में। और जहाँ तक उत्तम वैल्यू स्टील की बात करें तो देखिए काफ़ी लंबे समय से ये लोग बोल रहे हैं कि अभी हो जाएगा, अभी फाइनल डेट है, अभी मिल जाएगा, लेकिन देखा है तो हर बार कोई लेटेस्ट न्यूज़ मिल जाती है। तो ये होते हुए नज़र आ रहा है और काफ़ी लंबे से और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पैसा इन लोगों को दिया है और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने तो जितना इनका पैसे ने फंसा उससे ज़्यादा कोर्ट केस में भी डालते हुए नज़र आ रहे। तो फिलहाल तो मेरा तो यही मानना है कि ऐसे ग्रुप से आपको दूरी बरकरार रखनी चाहिए। मे बी मैं रॉन्ग भी हो सकता हूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है फ़िलहाल तो हमें किसी ग्रुप को कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, बाकी आपकी मर्ज़ी। और वही बात uttam value steel और उत्तम गलवा स्टील आपको बहुत जल्द रिलीज होते हुए नजर आए, क्योंकि आप गूगल पे आप सर्च करो, क्योंकि uttam value steel और उत्तम गलवा स्टील दोनों का जो वर्क है काफ़ी तेज़ी से चलते हुए ना, जैसे कि रिसेंटली जो उनका नेम चेंज हुआ और जो अभी फेस वैल्यू नज़र आ रही है दोनों की, आज जैसे कि हमें उत्तम वैल्यू स्टील की भी फेस वैल्यू देखने को मिली और ग्रो ऐप में भी आप चेक कर लो, जैसे कि मैं ग्रो यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें भी जो उत्तम वैल्यू स्टील का जो नेम भी चेंज हुआ है, मतलब काम तो चल रहा है उत्तम वैल्यू स्टील लिमिटेड का और उत्तम गलवा स्टील दोनों का अच्छा खासा काम चल रहा है। जो साइड भी हमें अपडेट देखने को मिले तो बहुत जल्द कोई बड़ी न्यूज़ आती हुई नजर आएगी। और जैसे कि उत्तम गलवा स्टील की बात करें और वही उत्तम गलवा स्टील की बात करें तो इसकी जो कोर्ट में हियरिंग थी 2 फरवरी को, जहाँ पे हमें यही देखने को मिला कंपनी की तरफ से सेटलमेंट की बातें काफ़ी लंबे समय से चल रही है। और जो एक हैरानी करने की बात है, जो यहाँ पे आप देख सकते हो केस स्टेटस में अभी भी आपको केस पेंडिंग में देखने को मिल रहा है, बाकी सब आपको राइट देखने को मिल रहा है, रिस्पॉन्डेंट एडवोकेट्स सब आपको बराबर देखने को मिला, party name, case number, filing date सब बराबर देखने को मिला। लेकिन जो नेक्स्ट लिस्टिंग डेट पे आप नज़र डालो तो ये कौन सी डेट मिली आप देख सकते हो 11/11/11, मतलब ये कौन से साल में आने वाली है ये किसी को पता नहीं। तो देखा जाए तो जो काफ़ी लंबे समय से जजेस जो फोर्स कर रहे थे लॉयर्स को जो सेटलमेंट, तो जहाँ तक मुझे लगता है ये केस अभी एकदम फाइनल पोजीशन पे पहुंचा हुआ लग रहा है। और जो नेक्स्ट लिस्टिंग डेट भी हमें देखने को मिले तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई नेक्स्ट लिस्टिंग डेट होगी। और जैसे कि जो बाजार में न्यूज़ चल रही थी कि उत्तम गलवा स्टील आपको मार्च के महीने तक रिलीज होते हुए नजर आएगा, तो देखा है तो अभी ये मुझे 100% सही होते हुए नजर आ रहा है। जो नेक्स्ट लिस्टिंग डेट पे आप देख सकते हो, अगर कोर्ट में कोई नेक्स्ट लिस्टिंग डेट दी गई थी तो यहाँ पे क्लियरली शो होती तो देख, लेकिन फिलहाल यहाँ पे कोई ऐसा शो नहीं हो रहा है। तो जहाँ तक मेरा मानना है उत्तम गलवा स्टील को जिसने भी होल्ड करके रखा है उनको बहुत जल्द अपने शेयर्स मिलते हुए नजर आ रहे हैं। और जो फेस वैल्यू की बात करें उत्तम गलवा स्टील और uttam value steel, तो उत्तम गलवा स्टील की जो फेस वैल्यू करीब करीब 10 रुपये के आसपास चल रही थी। और जहाँ पे जो मार्केट में न्यूज़ चल रही जो MNS Kapoor की जो न्यू नेम के साथ उत्तम गलवा जब रिलीज होगी तो उसका प्राइस करीब करीब 105 रुपये के आसपास जो एक मेंशन किया गया जो मार्केट में एक न्यूज़ चल रही, तो मे भी ये हो सकता है और उसके ऊपर भी हो सकता है उसके नीचे भी हो सकता है, लेकिन जो न्यूज़ चल रही मार्केट में वो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। और वही उत्तम वैल्यू स्टील की जो न्यूज़ चल रही मार्केट में जिसका फेस वैल्यू आपको 1 रुपये के आसपास देखने को मिली थी, तो उसकी भी फेस वैल्यू 1 रुपये के आसपास देखने को मिली, तो करीब करीब वो भी हमें 10 या 15 रुपये के आसपास रिलीज होते हुए नजर आएगा। और मे बी 300-400 भी जो एक मार्केट में काफ़ी लंबे समय से जो फिगर चल रहे हैं वो भी हो सकता है अगर हेयर कट होता है तो। अगर हेयर कट होता है तो उत्तम वैल्यू स्टील में भी आपको काफ़ी बड़े फिगर्स देखने को मिल सकता है जब कंपनी रिलीज होगी। और ये आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, कंपनी दोनों बहुत जल्द रिलीज होगी, उत्तम गलवा स्टील तो होगी और उत्तम वैल्यू स्टील भी होगी। लेकिन फिलहाल हमें थोड़ा इस स्टॉक में पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी लंबे समय से जो काफ़ी लंबा समय हो चुका है ऑलरेडी, और जो कोर्ट केसेस में इसके जो मैटर चल रहे हैं वो एक ये भी रीज़न हो सकता है, क्योंकि जब तक इसके जितने भी मैटर्स सभी के सभी क्लियर नहीं होंगे तब तक हमें कोई बड़ी न्यूज़ देखने को नहीं मिलेगी रिलीज के। तो फिलहाल तो हमें इसमें वेट करने की ज़रूरत है। तो आज के लिए बस इतना ही। जैसे उत्तम वैल्यू स्टील की जो लास्ट हियरिंग हुई है उसमें और भी कोई लेटेस्ट अपडेट या कोई लेटेस्ट न्यूज़ देखने को मिलेगी तो मैं आपके साथ एक वीडियो के साथ एक अपडेट कर दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.